नमस्कार, स्वागत है आपका। मैं हूं आपके साथ शाहनवाज मिर्जा। आदमपुर उपचुनाव को लेकर हरियाणा में जे जे पी और भारतीय जनता पार्टी गठबंधन में कुछ भी सही नहीं चल रहा है और वहीं जननायक के जनता पार्टी के महासचिव दिग्विजय चौटाला खुलकर अब सामने आ चुके। उन्होंने आदमपुर उपचुनाव में भारतीय जनता पार्टी के पोस्टरों में जे जे पी नेताओं के फोटो न होने पर कड़ी आपत्ति जताई है और दिग्विजय चौटाला ने कहा कि हरियाणा में जननायक के जनता पार्टी का अपना एक मजबूत आधार है। अभी तक राज्य में पिछले जितने भी चुनाव हुए हैं उनमें पड़े वोटों में आधार दिखाई भी देता है और महासचिव ने यह भी कहा कि आने वाले चुनाव में भी वो आधार व्यर्थ नहीं जाएगा और जे जे पी जहां है वहां उसका आधार दिखाई देगा। एक बड़ी खबर आ रही है, आपको बताएं, राम रहीम के लिए पैरोल की जो अर्जी है वो दी गई है। ये बड़ी अपडेट सिरसा से आपको दे रहा है, ये बड़ी जानकारी। राम रहीम के लिए पैरोल की अर्जी दी गई और राम रहीम के परिवार ने ये अर्जी लगाई है। नियमों के तहत काम कर रहे हैं, इसको लेकर पैरोल दी जाए, इसको लेकर ये अर्जी लगाई गई। ये सिरसा से बड़ी खबर, बड़ी अपडेट आपको दे रहा है, जहां पर राम रहीम के परिवार ने अर्जी लगाई है। जेल मंत्री रणजीत सिंह चौटाला ने जानकारी दी, नियम के तहत काम कर रहे हैं, जेल प्रशासन ने सूचना दी और अर्जी को लेकर आगे बात की जाएगी। तो वहीं पर कांग्रेस के अंदर अंदरूनी कलह फिर से निकलकर सामने आने लगी है और प्रदेश अध्यक्ष उदयभान ने किरण चौधरी के ऊपर पलटवार करते हुए कहा कि पार्टी हर एक की बैठक में किरण चौधरी और उनकी बेटी को बुलाया करती है, लेकिन वो नहीं आती है। अगर उनके पास कोई भी सुझाव हो तो हम उस सुझाव को ले सकते हैं और हर सुझाव का पार्टी स्वागत करती है।
उनको हमने पार्टी की मीटिंग में बुलाया, किरण चौधरी को भी और श्रुति चौधरी जो उनकी बेटी है, जो वर्किंग प्रेसिडेंट है, दोनों में से कोई भी चंडीगढ़ नहीं आए। तो टेलीफोन करके सूचना दी जाती है, अब आना ना आना उनकी बात है, कोई वो देना।
तो वहीं पर जैसे जैसे आदमपुर उपचुनाव की तारीखें नजदीक आ रही हैं, वैसी सियासी हलचल भी काफी तेज हो चुकी है। भजन लाल की कब्जे वाली सीट पर अब किसका कब्जा होगा, ये काफी दिलचस्प मुकाबला होने वाला है और किस तरह से उपचुनाव की तैयारियां पार्टी कर रही है, इस खास रिपोर्ट से समझे।
आदमपुर उपचुनाव का रण तैयार है। तीन नवंबर को वोटिंग होगी, छह नवंबर को आदमपुर उपचुनाव के नतीजे आएंगे। उपचुनाव को देखते हुए शासन प्रशासन की तैयारियां भी पूरी हैं। सभी पार्टियां जीत का दम भर रही हैं और तैयारियों में जुटी हुई हैं। बीजेपी ने आदमपुर के मैदान में भव्य बिश्नोई को उतारा है। भव्य बिश्नोई तीन बार हरियाणा के सी एम रह चुके भजन लाल के पोते हैं। आदमपुर उनका गढ़ रहा है। पांच दशकों से भजन लाल परिवार ही यहां से जीतता आ रहा है। सियासी तौर पर इलाके में उनका पूरा दबदबा है। उन्नीस सौ छियानवे से अभी तक इस विधानसभा सीट पर विपक्षी दल का ही कब्जा रहा। इस बार आदमपुर की जनता के पास मौका है कि दो साल ही सही, लेकिन सत्ता में बैठी सरकार के साथ जुड़ सके। अगर ये सोचकर वोटिंग हुई तो फायदा भव्य बिश्नोई को होगा।
अब जितना राजनीतिक जीवन मेरा रहा और जितने चुनाव हमने लड़े, छह चुनाव मैं जीत चुका हूं अभी तक। जिस प्रकार का माहौल मैं आज देख रहा हूं, क्योंकि लोगों में एक बड़ा जबरदस्त उत्साह इसको लेके है कि छब्बीस साल के बाद हम सत्ता में हिस्सेदारी कर रहे हैं तो हमारा विकास होगा, इलाके के काम होंगे, लोगों की सोच सिर्फ वो है और वो उस वजह से इतना जबरदस्त माहौल यहाँ बना हुआ है आदमपुर में।
दूसरी बार बनी सरकार के तीन साल में बीजेपी पहले दो उपचुनाव हार चुकी है। तीसरे उपचुनाव में सिर्फ बीजेपी की साख ही दांव पर नहीं, बल्कि उम्मीदवार बनाए भव्य बिश्नोई के लिए भी बड़ी चुनौतियां हैं। पिछले दो उपचुनाव में international fame wrestler Yogeshwar Dutt और गोविंद कांडा बीजेपी को जीत नहीं दिला सके। अब भव्य पर यह सिलसिला तोड़ने का दबदबा है। तो वहीं दूसरी ओर उपचुनाव से पहले बीजेपी जेजेपी गठबंधन में कुछ अनबन देखने को मिल रही है। इस अनबन की वजह है पोस्टर। आदमपुर उपचुनाव के लिए कुलदीप बिश्नोई के पोस्टर बैनर में सिर्फ सी एम मनोहर लाल को दिखाया गया, जेजेपी के किसी भी नेता को नहीं दिखाया गया, जिस पर जेजेपी की प्रतिक्रिया भी आ चुकी है। पोस्टर को देख मुझे हैरानी होती है। हम राज्य में बीजेपी के साथ गठबंधन की सरकार चला रहे हैं। बीजेपी की सीनियर लीडरशिप हमेशा बोलती रहती है कि हमें गठबंधन को और आगे बढ़ाना है। ऐसा उपचुनाव हो और उसके बाद भी जेजेपी के किसी वरिष्ठ नेता की फोटो ना हो, ये रवैया काफी चौंकाने वाला है। सी एम को पोस्टरों पर देनी पड़ी सफाई। तो वहीं सी एम मनोहर लाल ने चुनावी पोस्टर्स में जेजेपी नेताओं के फोटो नहीं होने पर सफाई दी है। उन्होंने कहा कि अभी आदमपुर में लोकल नेता अपने स्तर पर पोस्टर जारी कर रहे हैं। जब चुनाव अपने चरम पर आएगा तब सरकार में गठबंधन के साथ ही साथ में खड़े नजर आएंगे। हरियाणा में जेजेपी बीजेपी गठबंधन में सब कुछ सही चल रहा है।
आपके उम्मीदवार ने भरा नामांकन। वहीं आम आदमी पार्टी के उम्मीदवार ने हिसार में आदमपुर विधानसभा उपचुनाव के लिए नामांकन दाखिल किया। इस मौके पर उनके साथ आम आदमी पार्टी के कई सीनियर लीडर्स मौजूद रहे। आपके उम्मीदवार के लिए राजनीतिक करियर में बड़ा दांव खेलने का सुनहरा मौका है। दरअसल आप आदमपुर सीट के उपचुनाव में अच्छा प्रदर्शन कर हरियाणा की राजनीति में अपनी उपस्थिति दर्ज कराना चाहती है। कांग्रेस जल्द खोलेगी अपने पत्ते। भूपेंद्र सिंह हुड्डा ने गठबंधन पर निशाना साधते हुए कहा कि ऐसी सरकारों का नीतिगत गठबंधन नहीं होता, स्वार्थ का गठबंधन होता है। चुनाव के टाइम में एक कह रहा था पिचहत्तर पार, दूसरा कह रहा था इनको करो यमुना पार, अब बन गए दोनों यार। तो वहीं प्रत्याशी पर बोलते हुए कहा जल्द कांग्रेस का प्रत्याशी का नाम सामने आएगा। आदमपुर कांग्रेस का गढ़ है और कांग्रेस ही जीतेगी।
ऐसी सरकारें जिनका नीतिगत गठबंधन नहीं होता है, स्वार्थ का गठबंधन है, स्वार्थ का गठबंधन है, ये सारा होता है।
सर, रिश्तों में खटास।
क्योंकि एक, एक भाई चुनाव के टाइम में एक कह रहा था पिछहत्तर पार, दूसरा कह रहा था इनको करो यमुना पार, स्वार्थ में बन गए दोनों यार, तो ऐसा ही हुआ।
तो वहीं बीजेपी के प्रदेश अध्यक्ष ओम प्रकाश धनखड़ ने कांग्रेस पर कटाक्ष करते हुए कहा कि राष्ट्रीय स्तर पर कांग्रेस की कठिनाइयों का असर आदमपुर चुनाव पर दिखा, प्रत्याशी की घोषणा ही नहीं कर पा रहे हैं।
हाँ, कांग्रेस में कई कठिनाइयां हैं, उस नाते से सोच रहे थे जल्दी प्रत्याशी उनका आए, लेकिन कांग्रेस की दलीय कठिनाइयां बहुत बढ़ गई हैं। उनके हम उनके राष्ट्रीय नेतृत्व से लेकर यहाँ तक उसको देखते हैं, क्योंकि राष्ट्रीय अध्यक्ष वाला भी कई दिन तक बड़ा जो है वो पूरे देश के सामने जो नज़ारे पेश हुए वो नहीं होने लायक थे। मतलब कांग्रेस उनको अच्छे से मैनेज नहीं कर पाई उस नाते से। तो एक लेकिन अभी उस सारे का ही प्रभाव मुझे लगता है कांग्रेस की कार्यपद्धति पर आया है। जल्दी उन्होंने तय करना चाहिए, फार्म भरने लगे हैं लोग।
तैयारियां सभी की पूरी हैं, जीत का दम सभी राजनीतिक पार्टियां भर रही हैं, लेकिन देखना दिलचस्प होगा कि आदमपुर के चुनावी रण में जनता इस बार किसको मौका देती है। क्या हर बार की तरह इस बार भी भजनलाल परिवार का कब्जा बरकरार रहेगा या कोई और मारेगा बाजी इस बार। Har Khabar ब्यूरो।
तो वहीं पर मुख्यमंत्री मनोहर लाल ने सभी प्रशासनिक अधिकारियों की बैठक की है, जहां पर अधिकारियों को निर्देश देते हुए उन्होंने सरकारी विभाग जनता से जुड़ी सभी सेवाओं को जल्द से जल्द ऑटो अपील सिस्टम में जोड़ा जाए, इसकी आदेश दिए। साथ ही उन्होंने ये भी कहा कि इस काम को तेजी से किया जाए ताकि आम जनता को ज्यादा से ज्यादा सुविधाएं मिल सकें। आगे उन्होंने कहा कि जनता को सरकारी सेवाएं समय पर मिलें, ये सरकार और कर्मचारी दोनों की प्राथमिकता का दायित्व है।
तो वहीं पर केंद्रीय पर्यावरण वन एवं जलवायु परिवर्तन मंत्री भूपेंद्र यादव ने हरियाणा सरकार की ओर से फसल अवशेष प्रबंध की दिशा में की जा रही गतिविधियों की सराहना करते हुए कहा कि मुख्यमंत्री मनोहर लाल के नेतृत्व में सरकार ने पराली जलाने की घटनाओं में कमी लाकर पराली प्रबंध पर जोर दिया। वायु प्रदूषण नियंत्रण के लिए हरियाणा में अच्छे प्रयास किए जा रहे हैं और राज्य सरकार के प्रयासों से गुरुग्राम की सोसाइटी में डीजल से चलने वाले जनरेटर सेट्स के उपयोगों में भारी कमी भी आई है। तो वहीं पर भिवानी दौरे पर रहे राज्यपाल बंडारू दत्तात्रेय ने कहा कि वैश्विक स्तर पर वर्ष दो हज़ार तीस के अंत तक अब तीस करोड़ नौकरियां होंगी, जिनमें से दस करोड़ नौकरियों पर भारतीय युवाओं का हक होगा। ये सब देश के बेहतरीन शिक्षा नीति से ही संभव हो पाएगा और इसी के लिए देश के विश्वविद्यालय को टेक्नोलॉजी, इनोवेशन और रिसर्च पर विशेष ध्यान देना होगा। आपको बताएं कि ये उन्होंने भिवानी में चौधरी बंसीलाल विश्वविद्यालय के द्वितीय दीक्षांत समारोह में अपने संबोधन में कहा और इस मौके पर उन्होंने विश्वविद्यालय के एक हजार छह सौ चौरानवे छात्र छात्राओं को डिग्रियां भी दी और उनको सम्मानित किया। अपने विषय में प्रथम स्थान पाने वाले नवासी छात्र छात्राओं को गोल्ड मेडल दिया और साथ ही उनके उज्जवल भविष्य की भी कामना की। बाढ़ड़ा और हंसाबास के ग्रामीणों का नगरपालिका निरस्त करवाने की मांग को लेकर चौंतीसवें दिन भी धरना जारी रहा है और धरने पर इनेलो के प्रदेश अध्यक्ष नफे सिंह राठी ने पहुंचकर अपना समर्थन भी दिया। उन्होंने कहा है कि लोकतंत्र के अंदर जनता की आवाज को सुनना ही चाहिए और बादली की तर्ज पर यहां वोटिंग करवाकर जनमत के आधार पर फैसला करना चाहिए। जब यहां के लोग नगरपालिका नहीं चाहते हैं तो सरकार को उन पर नगरपालिका नहीं थोपनी चाहिए। और आदमपुर चुनाव पर बातचीत में नफे सिंह ने कहा है कि एक दो दिन में इनेलो पार्टी अपना प्रत्याशी घोषित कर देगी और जीत इनेलो की ही होगी।
जब लोगों की ये इच्छा ही नहीं है तो फिर लोगों की भावनाओं की कदर की जानी चाहिए।
बादली के पैटर्न पर सरकार बेशक इलेक्शन करा करके रायशुमारी करा ले, कोई दिक्कत नहीं, लेकिन जोर जबरदस्ती करके नगर पालिका बनाना, जबकि इतनी तो इनकी जनसंख्या भी नहीं है कि नगर पालिका बनाई जाए। चार हजार के करीब तो वोट है इसमें, इकतालीस सौ के करीब। तो जब लोग एतराज कर रहे हैं तो सरकार को अपना कदम वापस लेना चाहिए, उसको विड्रा करना चाहिए।
तो वहीं पर गुरुग्राम साल दो हज़ार बारह में मारुति के मानेसर प्लांट में आग लगने और धुएं से दम घुटने से एक मैनेजर की मौत हो गई थी और इसके बाद कंपनी ने पाँच सौ छियालीस मजदूरों और अठारह सौ ठेका मजदूरों को बिना किसी जांच पड़ताल के लॉस ऑफ कॉन्फिडेंस का हवाला देकर बर्खास्त कर दिया था। जहां साल दो हज़ार सत्रह में एक सौ सत्रह कर्मचारियों को गुरुग्राम कोर्ट ने निर्दोष करार दिया था और जिन्हें बाइज्जत बरी भी कर दिया गया। ऐसे में कंपनी यूनियन का यह कहना है कि कांग्रेस और भारतीय जनता पार्टी दोनों ही पार्टियों के कार्यालय में सरकार ने भी ये स्पष्ट कर दिया था और हमने ये फैसला लिया था कि हम न्याय के लिए एक बार फिर से सड़कों पर उतरेंगे और मुहिम को आगे लेकर जाएंगे।
जैसा आप देख रहे हैं, आज बर्खास्त श्रमिकों ने ये दो दिवसीय भूख हड़ताल का कार्यक्रम लिया है। जैसे सभी को पता है कि वर्ष दो हज़ार बारह में मारुति में जो हिंसात्मक घटना हुई थी, उसका सहारा लेकर मैनेजमेंट ने पाँच सौ चालीस स्थायी श्रमिकों को और अठारह सौ कॉन्ट्रैक्ट वर्कर को निकाल दिया था। तभी से लेके आज तक आंदोलनबद्ध तरीके से सभी श्रमिक लगातार गुहार लगा रहे हैं कि हमें काम पर वापस लिया जाए।
कोर्ट से भी दस साल से लड़ रहे हैं और गवर्नमेंट ने भी है हरियाणा ये कांग्रेस सरकार ने एस I T team बनाई थी जिसमें चार सौ छब्बीस लड़के हम निर्दोष बताए गए थे। इनका कोई इलीगल तरीके से टर्मिनेशन है ये बोला था हरियाणा सरकार ने भी, और उसमें कुछ कार्रवाई नहीं हो पाई, ना ही गवर्नमेंट की तरफ से ना ही मैनेजमेंट ने उस पर कुछ डिसीजन लिया।
तो आपने क्या
लेबर कोर्ट में भी चल रहा है, बस चल ही रहा है वैसे।
तो आगे
कमेटी कमेटी डिसीजन करके ही कुछ आगे डिसीजन लिया जाएगा।
देखिए, सबसे पहले तो मैं ये बताना चाहूँगा कि हम मारुति मानेसर प्लांट के जो कर्मचारी हैं दो हज़ार बारह से निकले हुए हैं और आज दो हज़ार बाईस चल रहा है, जिसमें दस से ग्यारह साल हो चुकी हैं। और हमने सरकार से लेकर के प्रशासन की बात हो या मैनेजमेंट की बात हो, हम सभी के पास गए, सभी के पास जाकर हमने अपनी बात रखी है। और यहाँ की प्रशासन का जो रवैया रहा हमारे प्रति या सरकार का, बहुत अच्छा नहीं रहा है। और हमें सिर्फ एक उम्मीद भी थी कि कोर्ट में भी हमारा केस अलग से चल रहा था, लेकिन न्याय प्रणाली के बारे में और हम ये कहें तो आज तक भी जिस केस को हम लड़ रहे हैं, हमारा एक कदम भी वो केस हमारे पॉजिटिव साइड नहीं है।
तो वहीं पर गुरुग्राम के अंदर नगर निगम के भ्रष्टाचार की एक बार फिर से पोल खुल चुकी है और ये बताया जा रहा है कि बारिश की वजह से सड़क अचानक धंस गई और इसके बाद नगर निगम पहले की तरह इस बार भी गड्ढे में भर दिया गया। आपको बताएं, वही जिस रास्ते में सड़क धंसी हुई थी उस रास्ते से कोई भी वाहन नहीं गुजरा और इससे एक बड़ा हादसा होने से बच गया।
दस दिन पहले भी यहाँ पे धंस गया था, फिर दोबारा जुगाड़ करके निगम वाले कोई नहीं आया था, मतलब प्रशासन की टीम आई थी, उन्होंने दबा दिया था, यहाँ पे आके मलबा डाल दिया था। आज फिर ये दोबारा देखिए यहाँ पे हो चुका है, बहुत गहरा, मिट्टी नीचे पानी धड़ाधड़ बह जा रहा है, बह जा रहा है, बह जा रहा है। और हमने भी आज भी हमने थोड़ा बहुत मलबा डलवा के सारा क्लियर करवा दिया।
दिन पहले आए थे यहाँ पे, ये आपके जैसे प्रेस रिपोर्टर तो आए थे, एक पार्षद भी आए थे यहाँ का दुआ साहब जी, वो कह रहे मैं अभी कर रहा हूँ, आज तक तो कुछ हुआ नहीं जी। खड्डा हो गए थे पहले बराबर में, वो सामने है भी है।
तो वहीं पर ग्रेटर फरीदाबाद इलाके में बीती देर रात सेक्टर पचहत्तर स्थित के एलजे सोसाइटी में रहने वाले एक बिजनेसमैन की गोली मारकर हत्या कर दी गई और इसका शव उन्हीं की गाड़ी से बरामद किया गया। और सूचना मिलने के बाद मौके पर पहुंची पुलिस ने शव को कब्जे में लेकर पोस्टमार्टम के लिए मोर्चरी में रखवा दिया है और हत्या के आधारों पर मुकदमे को दर्ज कर पुलिस आगे की जांच पड़ताल में लगी हुई है।
सर, हमें रात को सूचना प्राप्त हुई कि के एल जे सोसाइटी सेक्टर सेवेंटी के सामने रोड के ऊपर कोई अरविंद कुमार नाम के लड़के को गनशॉट इंजरी आई। तो इमीडिएटली इंफॉर्मेशन मिलने पर पुलिस मौके पर पहुंची और मौके पर पहुंचने के बाद पता चला कि जो उसके साथ लोग थे वो उसकी बॉडी को सर्वोदय हॉस्पिटल, इंजर्ड को सर्वोदय हॉस्पिटल लेके चले गए। हम सर्वोदय हॉस्पिटल पहुंचे तो डॉक्टर्स ने ब्रॉड डेड डिक्लेयर कर दिया, जिसकी बॉडी हमने बी के मोर्चरी में रखवाई हुई है।
खबर कुरुक्षेत्र से है, जहां पर पुलिस ने अवैध हथियार रखने के आरोप में एक युवक को गिरफ्तार किया है और आरोपी के कब्जे से एक देसी कट्टा और जिंदा कारतूस बरामद किया गया और पुलिस ने अवैध हथियार जब्त कर लिया है और मामले को दर्ज कर आगे की कार्रवाई में पुलिस लगी हुई है।
ललित जो सी आई ए टू का है हेड कांस्टेबल, अपने साथियों के साथ वो सिरसमा मोड़ के पास मौजूद था। तो उसको गुप्त सूचना मिली कि एक दीपक है वो वासी वजीदपुर का, उसके पास अवैध हथियार है। तो इस संबंध में उसने नाकाबंदी करके और जैसे ही वो दीपक आया उसको काबू किया और काबू करके उसकी तलाशी ली तो उसके पास से एक तीन सौ पंद्रह बोर का देसी कट्टा और एक जिंदा कारतूस बरामद।
खबर कुरुक्षेत्र से है, जहां पर कुरुक्षेत्र में धान अवशेष प्रबंध को लेकर एक बैठक का आयोजन किया गया है और बैठक में धान अवशेष प्रबंध पर ग्रामीण क्षेत्रों में तैनात कृषि विभाग के अधिकारियों से चर्चाएं की गई और बैठक में ब्लॉक के स्तर पर धान अवशेष प्रबंध के किसानों को जागरूक करने का भी निर्णय लिया गया है।
क्षेत्र। पराली प्रबंधन में मेरे पास थानेसर ब्लॉक का कार्य है, जिसमें मुझे नोडल अफसर नियुक्त किया गया है। तो किसान भाइयों को पराली वैसे तो जलानी चाहिए, जिसके जलाने के काफ़ी नुकसान है, मित्र कीटों मारे जाते हैं। इसके अलावा जो मेजर है वो एनवायरनमेंट को नुकसान होता है, क्योंकि धुएं से अनेक प्रकार की बीमारियां होती हैं। जो बुजुर्ग है गाँव में, बच्चे हैं, उनको फेफड़ों की समस्या हो जाती है, सांस लेने में दिक्कत होती है। तो उन सब चीज़ों को ध्यान में रखते हुए किसानों को पराली नहीं जलानी चाहिए।
आज जो जिसलिए आउट की थी मीटिंग, उसमें दो वो थे एजेंडा थे। एक तो ये फसल अवशेष प्रबंधन पर जो काम किया जा रहा है उसको रिव्यू किया गया। दूसरा एक एन जी ओ है हमारे साथ जुड़े हैं, हरबीर बाजवा, सॉरी बाजवा एग्रो, ये भी सहयोग कर रहे हैं हमें पराली प्रबंधन पर। ये बेलर उपलब्ध करवा रहे हैं और मशीनरी उपलब्ध करवा रहे हैं। इनका ये सहयोग ये है कि कुछ गांव में बेलर की समस्या है, नहीं मिल पा रही, तो इन्होंने कहा कि हम वहां बेलर की सुविधा देंगे।
अंबाला में बारिश की वजह से मंडी में रखी धान पूरी तरह से बर्बाद हो चुकी है और इसके बाद मंडी चेयरमैन ने सरकार से अपील की और साथ ये कहा कि खराब हुई धान की सरकार उचित मुआवजा किसानों को दे। और मंडी सचिव ने यह भी कहा कि किसानों के धान को संभाल कर रखने की जिम्मेदारी आड़तियों की होती है। इसके बावजूद भी किसानों की शिकायत आने पर आड़तियों के खिलाफ सख्त से सख्त कार्रवाई की जाएगी।
तो मंडी में धान नुकसान हुआ है जी, जमींदारों का नुकसान हुआ है और इसके अंदर हम सरकार से मांग करेंगे कि इनको भीगने की वजह से जो नुकसान है इसका उचित मुआवजा सरकार दे।
नीरज भारद्वाज, मैं secretary market committee Ambala cantt. हमारे यहाँ अभी तक अराइवल दो लाख तीस हजार क्विंटल की हो चुकी है, जिसमें से दो लाख चौदह हजार की खरीद हो चुकी है और प्लस एक लाख बत्तीस हजार क्विंटल का उठान हो चुका है। आज बारिश सुबह से बहुत तेज बारिश हुई थी, ठीक है, पर हमारे द्वारा हमारे आड़तियों के द्वारा पूरा इंतजाम किया गया था। सारे जो फसल है इनको कवर करके रखा गया था ताकि किसी किसान की फसल भीगे ना। यदि पाया जाता है कि किसी किसान की फसल को नुकसान हुआ है, मेरे पास कोई शिकायत आएगी।
खबर चरखी दादरी जिले के समस्तपुर गांव के ग्रामीणों ने स्थानीय प्रशासन के खिलाफ प्रदर्शन किया है और प्रदर्शन कर रहे ग्रामीणों ने कहा कि कई बार प्रशासन व जिला उपायुक्त से शिकायत कर चुके हैं, लेकिन इसके बावजूद सिंचाई विभाग कोई भी ठोस कार्रवाई नहीं कर रहा है। ग्रामीणों ने बताया है कि जलभराव की वजह से बाजरे और कपास की फसल खराब हो चुकी है और खेतों में तीन से चार फीट तक पानी भरा होने के कारण वो खेतों में सरसों और गेहूं की फसल नहीं लग पा रही। ग्रामीणों ने प्रशासन से मुआवजा देने की मांग की है और जो फसल बर्बाद हुई है उसकी गिरदावरी भी करवाई जाए, इसकी भी मांग की है।
चरखी दादरी की ये खबर, जहां पर जल भराव को लेकर प्रदर्शन किया जा रहा है। दरअसल फसल पूरी तरह से ग्रामीणों का कहना है कि उनकी बर्बाद हो रही है। भारी बारिश की वजह से उनकी फसल बर्बाद हो चुकी है और प्रशासन अब इस तरफ रुख करे और प्रशासन हमारी समस्याओं को देखे, समझे और उसका समाधान करता हुआ प्रशासन नजर आए। जल भराव को लेकर वो लोग कह रहे हैं कि आगे की फसल किस तरह से लगाएं ये भी समझ में नहीं आ रहा है और इसको लेकर प्रशासन हमें मुआवजा दिलवाए। खबर फरीदाबाद से आ रही है, जहां पर नगर निगम के कर्मचारी भूख हड़ताल पर बैठे हुए हैं और आपको बताएं कि कच्चे कर्मचारियों को पक्का करने और ठेकेदारों की प्रथा को बंद करने के लिए कर्मचारी धरने पर बैठ गए। कर्मचारियों ने चेतावनी देते हुए कहा कि अगर सरकार ने उनकी मांग नहीं मानी है तो बीस अक्टूबर के बाद वो काम करना बंद कर देंगे। प्रदर्शनकारियों का यह भी कहना है कि ठेकेदार कर्मचारियों का शोषण किया करते हैं और सीवर में लोगों की मौतें हो रही हैं, इससे जब तक उनकी मांग पूरी नहीं होगी तब तक वे धरना करना बंद नहीं करेंगे।
कार्मिक भूख हड़ताल है जो आज से शुरू होकर के अगले दो दिन तक चलेगी और प्रदेश की उनसठ नगर पालिकाओं में बाईस नगर परिषद और ग्यारह नगर निगमों में पालिका परिषद निगम अग्निशमन के कर्मचारी अपनी न्यायप्रिय मांगों को सरकार से मनवाने के लिए भूख हड़ताल पर बैठे हैं। सरकार से हमारी मांग है कि सरकार ठेका प्रथा को समाप्त करे, हरियाणा कौशल रोजगार निगम को बंद करे।
देखिए, भूख हड़ताल पर जो आज बैठे हैं, पूरे हरियाणा प्रदेश पर की पालिका परिषद निगमों के नब्बे पालिकाओं के कर्मचारी आज भूख हड़ताल पर हैं। और ये जो बैठे हैं, आज सरकार लगातार जो पालिकाओं के, परिषदों के, निगमों के कर्मचारी हैं, चाहे वो तृतीय श्रेणी के हैं, फोर्थ क्लास के हैं, फायर का कर्मचारी है, उन सभी कर्मचारियों का सरकार जमकर शोषण कर रही है। हमारी कई दौर की वार्ता सरकार से।
चलिए फिलहाल इस बुलेटिन में इतना ही। नमस्कार।